जय हिंद। दोस्तों, आज हम इज़राइल और फिलिस्तीन विवाद की चर्चा करेंगे। आखिर क्या जर में कारण है, क्या है Hamas? आखिर क्यों इज़राइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने Hamas को डिस्ट्रॉय करने का आदेश दिया है? आखिर कौन है ये आतंकवादी संगठन? इसकी चर्चा करेंगे। साथ ही हम ये भी चर्चा करेंगे कि इज़राइल और फिलिस्तीन के बीच एक लंबा विवाद कहाँ से शुरू हुआ है, आखिर उसका जड़ क्या है, क्या कोई भारत से भी लिंक है या भारत से क्या संबंध है इज़राइल का और फिलिस्तीन का, और इसके इतिहास में फर्स्ट वर्ल्ड वार और द्वितीय वर्ल्ड वार का क्या योगदान है, क्यों ये इतने फेमस है। पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा तो आप जरूर समझ जाएँगे। दोस्तों, जैसा कि जानते हैं कि अभी जो है इज़राइल ने जो है एक घमासान युद्ध छेड़ दिया है और Hamas जहां पर कि लगभग 10 लाख की जनसंख्या है, वहां पर ताबड़तोड़ बम गिराए जा रहे हैं और जो सामान्य नागरिक हैं वो भी इसमें मारे जा रहे हैं। ये आतंकवादी तो भाग गए, लेकिन इनके शिकार आम जनता हो रहे हैं। तो जो इज़राइल के प्रधानमंत्री है नेतन्याहू, आखिर क्यों इतनी बड़ा फैसला उन्होंने किया, क्या कारण था? पिछले कुछ दिन पहले आपने न्यूज सुना होगा कि Hamas जो आतंकवादी संगठन है जो गादा, गाजा पट्टी में रहता है, उन्होंने फिलिस्तीन इज़राइल पर आक्रमण करके वहां के बहुत सारे नागरिकों को मारा और वहां के इज़राइल के महिलाओं के साथ भी अपमानजनक व्यवहार किया। लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि आखिर ये विवाद कब से चल रहा है, उसके इतिहास में हम लोग चलेंगे तो जो सबसे महत्वपूर्ण विवाद है वहां मैं चर्चा करूं, इसके विवाद के जड़ में जो है अमेरिका 1948 में आपको जाना होगा। उस समय अमेरिका के राष्ट्रपति जो थे ट्रूमैन थे, उन्होंने एक ट्रूमैन सिद्धांत लाया था। इसी तरह क्वीन एलिजाबेथ थी ब्रिटेन की महारानी, और भारत के संदर्भ में देखूं तो तत्कालीन राष्ट्र प्रधानमंत्री उस समय जवाहरलाल नेहरू थे। तो जो अमेरिका थे, अमेरिका का सही शुरू से ही ये नीति रही है, फूट डालो और शासन करो। द्वितीय विश्व युद्ध से पहले की कहानी मैं सुनाऊं तो हिटलर जो जर्मनी के थे और जर्मनी का एक तानाशाह था, हिटलर ने यहूदियों का कत्ले आम मचाया था, जिस कारण से यहूदियों को देश छोड़कर भागना पड़ा था। यहूदियों को गैस के चैम्बर में डालकर हिटलर मार देते थे। यही यहूदियों का देश है इज़राइल। उसकी कहानी आगे बताऊंगा।
तो ये अमेरिका और ब्रिटेन का बहुत बड़ा योगदान रहा है कि ये नहीं चाहते थे कि जो स्वतंत्र होने वाले देश हो वो विकास करे, उनका सर दर्द कोई ना कोई बना रहे। जैसे कि उन्होंने भारत और पाकिस्तान, जाते जाते भारत और पाकिस्तान का विभाजन कर दिया और आज भी पाकिस्तान जो है भारत के लिए एक सर दर्द बना हुआ है। इसी तरह से इज़राइल और फिलिस्तीन की भी समस्या है। इन्होंने एक मिडिल ईस्ट की कल्पना की और 1945 के दशक में जान से जानते हैं कि यूएनओ नामक संगठन एक शक्तिशाली रूप में आया, लेकिन आज तक यूएनओ को किसी ने वैल्यू नहीं दिया है, ना तो अमेरिका दिया है, ना ही कोई विकसित देश दिया है। बस यूएनओ को विकसित देश हर वक्त एक टूल्स के रूप में यूज़ करता रहा है। जैसा कि भारत के जो प्रथम तत्कालिक प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू थे, वो भी कश्मीर मुद्दे को यूएनओ में ले गए थे। आज भी वो मुद्दा वहीं पड़ा हुआ है। तो यूएनओ को निर्णय करने की क्षमता बिल्कुल भी नहीं रह गई है। तो उसके पूरे इतिहास को हम लोग जानेंगे, आखिर क्या है मिडिल ईस्ट और मिडिल ईस्ट में क्या समस्या है, उसकी चर्चा करेंगे। पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा तो आप पूरी कहानी को आप समझ जाएँगे। जैसा कि स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, आपके सामने जो हमने लिया है ये है मिडिल ईस्ट, देख रहे हैं। और इसी मिडिल ईस्ट में अगर आप देखेंगे तो यहीं पर जो है इजिप्ट है, यहाँ पर देखिए ग्रीस है, तुर्की है, लेबनान है, जॉर्डन है, इराक है, यानी लगभग हर जगह जो है मुस्लिम कंट्रीज है। और इसी मुस्लिम कंट्रीज के बीच जो है इज़राइल है। इसी मुस्लिम कंट्री के बीच जैसा स्क्रीन पर आप देख रहे हैं इज़राइल है। इज़राइल की एक खास बात है कि भारत से ये क्यों महत्वपूर्ण है, क्योंकि यहाँ से रेड सी होते हुए वो भारत से भी संबंध जोड़ सकता है, यहाँ पर के आकर के। साथ ही साथ इनके जो दुश्मन देश है, जैसे इजिप्ट हो गया और गल्फ इजिप्ट हो गया, जॉर्डन हो गया, सीरिया हो गया, तुर्की हो गया, ये साइप्रस हो गया। एक तो इज़राइल जो है खास करके मेडिटेरियन सी के बगल में है, इसलिए ये काफी फेमस है, काफी शक्तिशाली है। इनकी संस्थाओं की भी मैं बात करूँगा जो वर्ल्ड लेवल की संस्था है। और इज़राइल एक तरह से मैं आपको कहूँ तो दांत के बीच एक जी है इज़राइल, मतलब इनके चारों तरफ दुश्मन देश है, फिर भी इज़राइल अपने आप को शक्तिशाली बनाता रहा है। और मैं कहानी बता रहा था कि आखिर इसके पीछे जड़ में कारण क्या है कि जो अमेरिका था अपनी शक, जब द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त हुआ तो उस समय दो सुपर पावर शक्ति के रूप में उभरा।
एक तो अमेरिका था, दूसरा यूएसएसआर था, जिसे हम पूर्व सोवियत संघ कहते हैं, और दोनों में कोल्ड वार की शुरुआत हुई और ये कोल्ड वार 90 के दशक तक चलता रहा। एक लगातार युद्ध जिसे हम मतलब कहते हैं शीत युद्ध। इसके लिए अमेरिका ने भी अपना संगठन नाटो बनाया, North Atlantic Treaty Organisation. USO ने जो है नाटो बनाया था। इसी तरह से रसिया ने सीटो बनाया था और एक गुटबंदी चलती रही। इसी गुटबंदी में अपनी मिडिल ईस्ट में अपनी शक्ति को मजबूत करने के लिए वर्ल्ड में जो भाग यहूदियों ने जो सॉरी जो हिटलर ने सारे यहूदियों को मार मार के भगाया था, उसी सबको बुला करके एक छोटे से जगह इज़राइल पर 1948 में बसा दिया। अब अमेरिका और अमेरिका को यह बात पता थी कि इसके चारों तरफ देश जो है इस्लामिक देश है, तो स्वाभाविक सी बात है टकराव होगा, और जब टकराव होगा तो दोनों को हथियार की जरूरत होगी, और जब हथियार की जरूरत होगी तो अमेरिका का चौधराहट चौधराहट कायम रहेगा और दोनों को वो हथियार भेजेगा। और ये उसके दिमाग, साथ ही एक शक्ति संतुलन के लिए रशिया को एक काट करने के लिए उन्होंने इज़राइल को एक शक्ति के रूप में मान्यता दिया। 1950 के दशक में भारत ने भी इज़राइल को मान्यता दे दिया, लेकिन आज भी फिलिस्तीन को मान्यता देश के रूप में प्राप्त नहीं है। और खास बात है कि इज़राइल का एक फेमस संस्था है मोसाद, वर्ल्ड की सबसे शक्तिशाली सुपर एजेंसी है मोसाद। मोसाद के बारे में कहा जाता है इतनी शक्तिशाली है कि ये अपने दुश्मनों को घुस घुस के मारता है, घुस घुस को नस्ते नाबूद कर देता है, उसे तबाह कर देता है, उसकी जिंदगी को बर्बाद कर देता है। इतनी शक्तिशाली इज़राइल की संस्था है मोसाद। तो इसी मोसाद से जो है शक्तिशाली है और इज़राइल के पास आज भी आधुनिक अस्त्र शस्त्र है। और भारत के दृष्टिकोण से देखें तो भारत शुरू से ही इज़राइल के एक निकट संबंधी रहा है कि जब जब भारत का युद्ध हुआ, चाहे 1971 का पूर्वी पाकिस्तान के साथ युद्ध हो या फिर 99 का कारगिल वॉर हो या 1965 का युद्ध हो, हर वक्त इज़राइल ने भारत की तरफदारी की है। उनके जन्मे भी कारण है। तो ये जो इज़राइल की संस्था है मोसाद, बहुत ताकतवर देश, सॉरी ताकतवर गुप्तचर संस्था है। अब इसमें कुछ मैं आगे चर्चा करने वाला हूं जो बहुत महत्वपूर्ण है। आखिर इस विवाद का कारण क्या है? यहां पर एक बहुत महत्वपूर्ण चीजें आप देख रहे हैं, जैसा कि स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये जो आप देख रहे हैं पहले 1946 में याद रखिएगा कि पहले जो है 1946 में फिलिस्तीन की ये कंडीशन थी। आप देख रहे हैं, ये पूरे एरिए में 1946 में फिलिस्तीन बसा हुआ था। और ये जो एरिया आप देख रहे हैं और ये जो व्हाइट व्हाइट देख रहे हैं, ये व्हाइट व्हाइट बस जो था इज़राइल के यहूदी थे। कौन थे? यहूदी थे। देखिए किस तरह से इज़राइल ने अपने शक्ति का विस्तार किया एक दादागिरी के माध्यम से, धीरे धीरे अपना पावर बढ़ाता गया। उन्नीस सौ सैंतालीस से यूएन प्लान के तहत मैंने कहा कि अमेरिका ने इनका बहुत साथ दिया। अब देखिए एक ही साल में जो पॉइंट पॉइंट था, ये व्हाइट वाला इज़राइल अपना क्षेत्र कितना विस्तार कर लिया। अब देख रहे हैं कितना विस्तार किया। इसी तरह से आगे बढ़ेंगे तो उन्नीस सौ सड़सठ में इज़राइल फिलिस्तीन को धीरे धीरे खत्म करता हुआ अपना क्षेत्र बैठाया और 2012 तक बस इतने जगह में जो है फिलिस्तीन रह गया है और सारे क्षेत्र पर इज़राइल ने कब्जा कर लिया है। तो अब देखो कि आखिर ऐसा इज़राइल कैसे किया। तो इज़राइल ने क्या किया कि इनके जो आतंकवादी संगठन है उन्हें उकसाया। जैसे ही आतंकवादी संगठन ने हमला किया उस पर, उन्होंने और उसका क्षेत्र जीत लिया। और एक बड़ी खास बात मैं आपको आज बताऊँगा मैं आपको कि ये जो मिडिल ईस्ट है, इनके चारों ओर मुस्लिम कंट्रीज है और उसके बीच इज़राइल ने किस तरह जब भी युद्ध हुआ है अरबियन कंट्रीज को हराया है। और यहीं पर एक बहुत महत्वपूर्ण बातें मैं बताऊँ कि इज़राइल में एक जगह है यरूशलेम, यरूशलेम जिसे कहते हैं। और ये यरूशलेम जिसकी चर्चा मैं आगे करूँगा कि ये यरूशलेम तीनों धर्मों का केंद्र है, ईसाइयों का भी केंद्र है, यहूदियों का भी केंद्र है और इस्लाम का भी केंद्र है। तो अब इसकी कहानी क्या है आगे बताऊँगा। तो दूसरी बात है, यही मक्का है, आपको अरब में मक्का है आपको पता है। और मक्का जो है यहीं पर पैगंबर मोहम्मद जी का जन्म हुआ था, जैसा कि स्क्रीन पर आप देख रहे हैं। और मुसलमानों का यह धार्मिक स्थल है, एक विशेष इनसे लगाव है। इसी तरह मदीना है, इस मदीना से भी पैगंबर मोहम्मद का यहाँ मृत्यु हुआ था। मक्का से मदीना तक की उन्होंने यात्रा की थी और ये मक्का मस्जिद की फोटो है। तो यहाँ पर जो है इन दोनों चीजों से इस्लाम को बड़ा लगाव रहा है और खास करके मुसलमानों को। तो इसी कारण से जो अगली चीज मैं बताने जा रहा हूँ वो और भी महत्वपूर्ण है कि जेरूशलम, जैसा कि स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, जो जेरूसलम है ये, इनको थोड़ा मैं बड़ा करके अगर दिखाऊं तो ये जो यरूशलेम है, इनको ये फिलिस्तीन, ये ना तो फिलिस्तीन के पास था, ना ही यहूदियों के पास था, यानी इज़राइल के पास था। यहूदी के जो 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 खास करके जो देवता है वो यहोवा कहलाते हैं। और इसको शुरू में 48 के दशक में ये तीनों धर्म स्थल था, ईसाइयों का भी, इस्लाम का भी और यहूदियों, इज़राइल का भी, जैसे यहूदी वहां के लोग थे। तो अब समस्या क्या थी कि ये तीनों क्षेत्रों का होने के कारण यूएनओ ने शुरू में इन्हें अपने कब्जों में रखा था, यरूशलेम को जो है अपने कब्जों में रखा था। लेकिन इस क्षेत्र पर भी धीरे धीरे इज़राइल जो है हमला कर करके उस पर कब्जा करता रहा। चूंकि जिस तरह से इस्लाम के लिए मक्का और मदीना फेमस है, उसी तरह से इस्लाम के लिए यरूशलेम का जो मस्जिद है वो मस्जिद भी फेमस है। इसीलिए एक इस्लामिक वर्ल्ड का जो है मुसलमानों का एक स्वाभाविक लगाव जेरूशलम पर है। और जो इज़राइल है वो चाहता है कि धीरे धीरे जो है फिलिस्तीन का खात्मा कर दिया जाए। और वही फिलिस्तीन जिसकी चर्चा मैं कर रहा हूं कि पहले एक बड़े क्षेत्र में था, धीरे धीरे इज़राइल ने उन्हें संपूर्ण क्षेत्रों पर कब्जा करता गया। वही एक आतंकवादी संगठन है Hamas, और वही Hamas आज के दौर में हमला करके एक बड़े क्षेत्रों को इज़राइल को नुकसान किया। अब इज़राइल को मौका मिल गया उस पर हमला करने का, और एक बड़ी आबादी को इज़राइल ने नस्त नाबूद कर दिया, तबाह कर दिया। तो यही कहानी है। एक कहानी और मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे भारत, जैसे कि स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, तो मैंने कहा कि अमेरिका ऐसे देश या ब्रिटेन जैसे देश जिनके ब्रिटेन के हम गुलाम रहे 1947 का, तो ब्रिटेन जैसे देश कभी नहीं चाहते थे, अमेरिका जैसे देश कभी नहीं चाहते थे कि ये जो चाहे वो इस्लामिक कंट्रीज हो चाहे भारत हो, शांति से जो है जीवन जिए। इसीलिए उन्होंने जाते जाते भारत को दो भागों में बांटकर चले गए। और उसमें भी क्या, अब देखो यहां पश्चिमी पाकिस्तान बना दिया और यहां पर पूर्वी पाकिस्तान बना दिया। मतलब भारत को भी एक सरदर्द जीवन भर बना रहे।
तो अब क्या हुआ कि पाकिस्तानी पश्चिमी पाकिस्तानी वाले जाएँगे, पूर्वी पाकिस्तान जाएँगे तो भारत से होके जाएँगे होके जाएँगे तो समस्या तो क्रिएट रहेगी, समस्या तो बनी रहेगी, और यहाँ से यहाँ जाएँगे तो भी समस्या भारत के लिए एक सिरदर्द बना हुआ। आज भी अगर मैं बताऊँ, ये जो समस्या देन है अंग्रेज़ों की, आज भी ये समस्या पाकिस्तान के कारण हमारी बनी हुई है। जैसे इज़राइल फिलिस्तीन की समस्या है, वैसे ही भारत और पाकिस्तान की भी समस्या है। वो तो शुक्र इंदिरा गांधी जी का है कि 1971 में पाकिस्तान के साथ छदम युद्ध करके उन्होंने पूर्वी पाकिस्तान को अलग करके बांग्लादेश बांग्लादेश बना दिया, जिस कारण से आज जो है हम थोड़े चैन में हैं। लेकिन उन्होंने तो सब खेल खेल के गया था अंग्रेज़ों ने कि भारत को पाँच सौ पैंसठ प्रिंसली स्टेटों में बांधने का दिमाग था। माउंटबेटन तो कहा था कि दो देश होंगे, भारत और पाकिस्तान, और पाँच सौ पैंसठ प्रिंसली स्टेट में जिनको भारत में मिलना है भारत में मिलो, जिसको पाकिस्तान में मिलना हो पाकिस्तान में मिलो, और जिसको स्वतंत्र रहना हो भैया स्वतंत्र रहो। तो मतलब वो तो सारा चाल खेल रहा था कि सब दिन भारत में पाँच सौ पैंसठ भारत बने और हम उसका मजा लें, और जिंदगी भर भारत जैसे जो डेवलपिंग कंट्रीज है, गरीब देश है, वो अमेरिका हो या ब्रिटेन हो, उसका मतलब उनके पीछे घूमते रहे। तो यही कहानी है और इसको पूरी याद रखना। अगर वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक कर देना और पहली बार देख रहे हो तो सब्सक्राइब कर देना। जय हिंद।